हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी। स्वागत है आपका ShivaniKiRasoi में। दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूं कच्चे टमाटर के बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी सब्जी की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बेहद टेस्टी लगता है। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और Bell icon को दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो kacche tamatar ki sabji बनाने के लिए यहाँ पे हम आधा किलो कच्चा टमाटर ले लिए। आप देख सकते हैं ये मीडियम साइज़ का टमाटर है। तो इसको हम चार टुकड़ों में कट कर देते हैं। एकदम छोटा-छोटा नहीं कट करना, अगर आप छोटा-छोटा कट करेंगे तो ये सब्जी नहीं बल्कि चटनी बन जाएगा। तो इसलिए इसको हम एक टमाटर को चार टुकड़ों में कट कर दे रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसी तरीके से हम सभी टमाटर को कट कर लेते हैं। और ये सब्जी जो है खाने में बेहद टेस्टी लगता है और हेल्दी भी होता है, क्योंकि टमाटर हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो इसी तरीके से सभी टमाटर को कट कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, सभी टमाटर को हम चार टुकड़ों में कट कर लिए, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसकी सब्जी बना लेते हैं। तो सब्जी बनाने के लिए पैन को हम गर्म होने के लिए डाल दिए थे। उसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। अगर सरसों का तेल आप पसंद करते हैं तो वो डालें, नहीं तो आप कोई भी Cooking oil इसमें डाल सकते हैं। तो चार से पाँच चम्मच हम इसमें सरसों का तेल डाल दिए हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल के गर्म होते ही इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और जीरा को थोड़ा सा हम पकने देंगे। तो जीरा अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज और हरी मिर्च। तो एक प्याज ले लिए थे और दो हरी मिर्च को हम कट करके इसमें डाल दिए हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, और हरी मिर्च और प्याज को हम थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। प्याज और हरी मिर्च थोड़ा सा फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं घिसा हुआ अदरक और लहसुन एक चम्मच और इनको मिक्स करके, और अदरक लहसुन को भी हम एक मिनट के लिए पका लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन हट जाए। तो आप देख सकते हैं अदरक लहसुन भी पक चुका है अच्छे से। अब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ टमाटर। जो हम टमाटर कट करके रखे थे वो हम इसमें डाल के और अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे नमक, क्योंकि नमक डालने से क्या होगा, टमाटर जो है वो जल्दी पकेगा। तो अभी नमक डालेंगे, अभी मसालों का इस्तेमाल नहीं करना है। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक डालने के बाद सभी चीज़ों को कर देंगे अच्छे से मिक्स। और अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे बीच-बीच में चलाते हुए दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे तेल में। तो ये देखिए, इसको मिक्स कर देते हैं और बीच-बीच में चलाते हुए हम इसको फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो जब तक टमाटर पकता है तब तक हम मसालों को तैयार कर लेते हैं। तो एक कटोरी में हम डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल के और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका घोल तैयार करेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, मसाला जो है जब हम पकाएंगे इसको तो ये जलेगा भी नहीं और सब्जी का कलर भी काफ़ी अच्छा आता है और टेस्टी भी लगता है सब्जी खाने में। तो ये देखिए, तीनों मसालों को डाल के और थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देना है। तो मसालों को हम पानी में अच्छे से घोल लिया, आप देख सकते हैं इसी तरीके का होना चाहिए ये। तो अब हम क्या करेंगे, टमाटर देख लेते हैं। तो टमाटर भी थोड़ा सा गल चुका है, कलर भी चेंज हो चुका है। इसको हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए पका लिए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे मसालों का जो घोल तैयार किए थे वो हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए और हम इसको मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे ताकि मसाले भी अच्छे से पक जाएं, इसमें मसालों में कच्चापन ना रहे, इसलिए दो से तीन मिनट के लिए और हम इसको पका लेंगे। लेकिन मीडियम फ्लेम पे ही पकाएं, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना पकाएं। तो चलिए इसको मिक्स कर लेते हैं और इसको हम ढक देते हैं और इसको पकने देते हैं। मसालों को भी हम थोड़ी देर के लिए पका लिए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है। तो जिस कटोरी में हम मसाला लिए थे उसी कटोरी में हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। पानी लेके और इसमें हम डाल दिए हैं आधा कटोरी और इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स। तो सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे ढक के और बीच-बीच में चलाते हुए तीन से चार मिनट तक पका लेंगे, या फिर तब तक पकाएं जब तक टमाटर जो वो अच्छे से गल ना जाए, तब तक हमें पकाना है इन सब्जी को। तो चलिए इसको हम ढक देते हैं और इसको आराम से पकने देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, तीन मिनट हो चुका है, ये सब्जी जो अच्छे से पक चुका है। हम इसको बीच-बीच में चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए पका लिए हैं, आप देख सकते हैं। और ये टमाटर जो अच्छे से पक चुका है और ग्रेवी भी ज़्यादा नहीं है। तो अगर आप ग्रेवी ज़्यादा पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी और आप डाल सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर देते हैं और गैस को कर देते हैं ऑफ। और हमारी चटपटी सी ये कच्चे टमाटर की मज़ेदार सब्जी बन चुकी है। तो आप लोग भी दोस्तों इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इस सब्जी को पूड़ी, पराठा, चपाती, चावल किसी के साथ भी खाएंगे, ये खाने में बेहद टेस्टी लगता है और ये हेल्दी भी होता है। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।